उत्तर प्रदेश के अस्सी लोकसभा सीटों में से एक सीट Bulandshahr भी है। दो हज़ार चौदह में हुए चुनाव में यहां बीजेपी ने कब्जा जमाया था। बीजेपी प्रत्याशी Bhola Singh ने बीएसपी के उम्मीदवार को चार लाख से भी ज्यादा वोटों से मात दी। आपको बताते हैं Bhola Singh कौन है। Bhola Singh दो हज़ार चौदह में Bulandshahr सीट से बीजेपी के टिकट पर सांसद चुने गए। Bhola Singh का जन्म सितंबर उन्नीस सौ सतहत्तर में Bulandshahr के बोहिज गांव में हुआ। Bhola Singh के पास स्नातक की डिग्री है और उन्होंने सी सी एस यूनिवर्सिटी मेरठ से पढ़ाई की। Bhola Singh संसद में अपनी पूरी हाजिरी के लिए भी जाने जाते हैं। Bhola Singh खाद्य और उपभोक्ता मामलों की स्टैंडिंग कमेटी के सदस्य हैं। Bhola Singh बीजेपी के उन युवा सांसदों में से हैं जो पहली बार चुनकर लोकसभा पहुंचे हैं।
तो फिर लाइन में लगेगा, उसका तीसरे दिन नंबर आया।
सब्जी खरीदनी है, रेहड़े पर जाते हैं, वहाँ से मशीन या ये सब सिस्टम कैसे होगा सर?
अकाउंट को हैंग कर लिया किसी ने और पैसे ले लिए उसने, तो सरकार उसके खिलाफ कोई कार्रवाई करेगी?
देश को भ्रष्टाचार और काले धन रूपी दीमक से मुक्त कराने के लिए
नोटबंदी पर मोदी सरकार से मिले नए मंत्र के बाद बीजेपी के सांसद जनता के तीखे सवालों का सामना कर रहे हैं।
मकसद तो वो था कि भ्रष्टाचार खत्म करना है देश से।
कि मोदी जी
सवाल ऐसे जो जमकर कई सांसदों के पसीने छुटा रहे हैं।
क्या करना चाह रहे हैं?
यूपी के Bulandshahr से Bhola Singh बीजेपी के सांसद हैं। India twenty four seven की रिपोर्टर अनुराग चड्ढा चौबीस घंटे सांसद के साथ बिताएंगे और ये पड़ताल करेंगे कि आखिर नोटबंदी पर कैसे कैसे सवाल जनता सांसद से कर रही है।
जब भी संसद का सत्र खत्म होता है और सांसद अपने अपने इलाकों में आ जाते हैं तो लोग उनके घरों के बाहर और अंदर जुटना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि हर इलाके की अलग अलग समस्या होती है। लोग समस्या लेकर आते हैं कि किसी के इलाके में बिजली नहीं आती, किसी को पीने का साफ पानी नहीं मिल रहा है, तो किसी शहर या गांव की सड़क नहीं बनी है। कुछ दिन पहले संसद का शीतकालीन सत्र खत्म हो चुका है। लाजमी है जितने भी सांसद हैं वो अपने अपने इलाकों का दौरा कर रहे हैं। लोग भी तरह तरह की समस्याएं उनके पास लेकर आ रहे हैं, लेकिन इस बार सांसदों को कुछ अलग सवालों से रूबरू होना पड़ रहा है। सवाल है नोटबंदी से संबंधित। इलाके के लोग अपने अपने सांसदों से पूछना चाहते हैं कि आखिर मोदी सरकार ने यह क्या किया।
लोगों को लंबी लंबी लाइनों में लगा दिया। इस वक्त हम हैं Bulandshahr में, जहां पर बीजेपी के सांसद Bhola Singh हैं और उनके घर के बाहर इस वक्त हम खड़े हैं। आप देख सकते हैं जो लोग हैं वो भी उनके घर के बाहर खड़े हैं। मैं अपने कैमरामैन से कहूंगा वो लोगों को दिखाएं। लोग अभी से जुटना शुरू हो गए हैं और उनसे तमाम तरह के सवाल पूछने के लिए वो तैयार है। इसके बाद हम चलेंगे सांसद महोदय के घर में और घर के अंदर हम जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर घर में किस तरीके की पंचायत लगी है, सांसद के साथ जो लोग बैठे हैं वो किस तरह के सवाल सांसद महोदय से करना चाहते हैं। और जिस तरीके से पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह ने सभी सांसदों को निर्देश दिया है कि जो भी लोग आपके पास आते हैं नोटबंदी से संबंधित सवाल पूछते हैं तो उनके सवालों का ठीक ठीक जवाब आप दीजिए और बचाव की मुद्रा में आपको आने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आप देख सकते हैं Bulandshahr सांसद Bhola Singh जी के घर के आवास के अंदर आ चुके हैं और लोगों की पंचायत उनके घर में लगी हुई है और हम अब जानने की कोशिश करेंगे कि लोग उनसे किस तरीके के सवाल करते हैं।
सुबह के दस बजे हैं। सांसद Bhola Singh के घर पर इलाके के लोग सवालों के साथ पहुंच चुके हैं। कमरे से निकलकर सांसद मीटिंग हॉल में पहुंचे, लोगों से मिले जुले और फिर कुछ ही पलों में नोटबंदी पर सवालों की बौछार सांसद पर होने लगी। ऐसे सवाल जिन्होंने सांसद के जमकर पसीने छुटाए। सबसे पहले एक उम्र दराज किसान ने सांसद पर पहला सवाल दागा।
सांसद जी, जैसे किसान हैं, गरीब जनता है, उनके लिए मोदी जी क्या सोच रहे हैं?
किसानों के लिए बाबूजी जो मोदी जी का और मोदी जी सरकार का लक्ष्य है, दो हज़ार बाईस तक किसान की आमदनी दोगुना हो, उसके लिए सरकार कदम उठा रही है। और आप देख रहे हैं कि जो सरकार की योजना, सरकार के फैसले आ रहे हैं किसान के हित में आ रहे हैं। पूरे उत्तर प्रदेश में मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं, छियासठ मंडी ई मंडी की है, जो मतलब कहीं भी बैठ के पूरे देश के किसान, पूरे देश के व्यापारी किसान की फसल का रेट तय करेंगे। पहले क्या क्या आपकी मंडी में होता था, और छियासठ में से सौभाग्य की बात यह है प्रधानमंत्री जी का और हमारी सरकार का मैं आभार करूंगा कि दो मंडी Bulandshahr के लिए, जिसमें से एक जहांगीराबाद की मंडी और एक Bulandshahr की मंडी। सरकार के लिए किसान फसल बीमा एक बड़ा सराहनीय कार्य है, जिसमें किसान के हुए नुकसान का एक एक पैसा सरकार की तरफ से मिलेगा।
सांसद ने अभी सांस भी नहीं ली थी कि कोने में खड़े एक शख्स ने दूसरा तीखा सवाल पूछा। सवाल पार्टियों के चंदे से जुड़ा था और जिसका ताल्लुक सीधा मोदी सरकार की नोटबंदी के फैसले से था।
जैसे आर बी आई ने ये कही है कि उसका पैसा वो पार्टी का तो कोई टैक्स नहीं होगा, कोई वो पकड़ा नहीं जाएगा, अपने पैसे जमा कर दो उसमें, तो उसको क्या मोदी ने घोषणा कर दी है?
देखिए बाबू जी, ऐसा है, पार्टी है, कोई संस्था है, उसमें टैक्स से उसको शुरू से ही प्रावधान है, टैक्स उसको अलग रखा गया है। लेकिन जो वो पार्टी का पैसा है, पार्टी का पैसा अपना पैसा जनरेट नहीं है, जनता चंदा देती है, लोग चंदा देते हैं, चंदे से इकट्ठा होकर पैसा आता है।
सभी पार्टी मतलब सभी पार्टियों का चंदा जैसा आता था पहले तो कोई भी कितना भी दे देता था, जिसकी इच्छा थी दो लाख चार लाख पाँच लाख रुपये, लेकिन अभी जो लिमिट बनाई है हमारे प्रधानमंत्री जी ने, वो ये कहा कि कोई भी बीस हज़ार से ज़्यादा चंदा नहीं देगा।
वो भी नहीं देगा। दूसरा, अब आगे के जो भी लेन देन है वो सब चेक से होंगे। अगर किसी को देना तो नंबर एक पे देगा, लेकिन जो पहले व्यवस्था हो गई, पहले लोगों ने दे दिया, देखो पहले सिस्टम नहीं था कैशलेस का, तो अब उस पर व्यवस्था में चल रहे हैं। आगे से जो प्रक्रिया होगी सब उसी उसमें होगी।
सांसद Bhola Singh ने जवाब खत्म किया ही था कि एक और ऐसा ही सवाल उनके लिए सिरदर्द बन गया, जिस पर टीका टिप्पणी करने से पहले सांसद थोड़ी देर के लिए खामोश हुए, फिर समझाने की कोशिशों में लग गए। वैसे भी सांसद के पास समझाने के अलावा कोई चारा नहीं था।
सांसद जी, मैं एक क्वेश्चन पूछना चाह रहा था आपसे, जो अभी कैशलेस की चल रही है कि कैशलेस पेमेंट करने हैं हम लोगों को, अपने शहर में या स्विप मशीन की या इंटरनेट की बहुत प्रॉब्लम है या फोर जी की व्यवस्था नहीं है, उसके लिए गवर्नमेंट क्या कर रही है?
देखिए, पहले तो गवर्नमेंट ने सबको निर्देश दिए हैं, जितनी भी हमारी कंपनियां हैं, चाहे बी एस एन एल है, चाहे वोडाफोन है, चाहे हर्ष है, कि ये लोग अपने नेटवर्क को सुधारें, ताकि जो सरकार शुरू करने वाली है, जो सरकार ने शुरू किया है कैशलेस का, जो अपना डेबिट कार्ड के माध्यम से, चेकबुक के माध्यम से जो सरकार ने योजना शुरू की है, उसका लोगों को वास्तव में लाभ मिले, लोगों को परेशानी ना हो। जगह जगह जाके हम भी आग्रह कर रहे हैं। लेकिन मैं एक बात और बता दूं कि एक जो सरकार ने इसके अलावा जैसे अपना आधार कार्ड आधार आधार कार्ड से बैंकिंग शुरू की, उसमें भी वो है कि एक मोबाइल बैंकिंग शुरू की जो एस एम एस से होगी। स्टार डबल नाइन हैश अगर हम डायल करते हैं तो उसमें ना इंटरनेट की आवश्यकता है ना किसी उसकी। जैसे नॉर्मली हम अपने मोबाइल के बारे में पूरा जानकारी लेते हैं, एस एम एस पैक, अपना इंटरनेट का पैक, पूरी जानकारी उसमें मिलती है। उसी तरीके से बैंकिंग की पूरी जानकारी हमारे मोबाइल में एस एम एस के माध्यम से आ जाएगी। अगर
दरअसल सांसद से मिलने आए लोगों ने यह भी दलील दी कि गांव में कई लोग अनपढ़ हैं, ऐसे में कैशलेस ट्रांजैक्शन कैसे करेंगे। खैर, काफी देर तक सांसद जनता के तीखे सवालों का सामना करते रहे। आखिरकार सांसद से मिलकर लोग बाहर आए। जिन लोगों के सवालों का सही सही जवाब सांसद नहीं दे सके, उनसे फिर हमारे रिपोर्टर अनुराग चड्ढा ने बात की।
जैसे ही Bulandshahr के सांसद Bhola Singh अपने आवास पर बैठे और लोगों से मिलना जुलना शुरू किया, वैसे ही लोगों ने नोटबंदी से संबंधित सवाल पूछने शुरू कर दिए। वो तमाम लोग हमारे साथ हैं, उनसे हम बात करते हैं। देखिए, मैंने आपका सवाल सुना, आपने कहा कि Bulandshahr में पेटीएम की सुविधा नहीं है और स्वाइप मशीन नहीं है, ए टी एम ख़राब पड़े रहते हैं, तो ऐसे में हमारा देश या जो आपका ज़िला है कैशलेस कैसे होगा?
देखिए, ऐसा है, कैशलेस करने के लिए हम लोगों को भी कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा। दिक्कत तो थोड़ी बहुत होती है, जब ऑपरेशन होता है तो थोड़ी बहुत दिक्कत तो होती है।
हम्म आपका क्या सवाल था सांसद जी से और संतुष्ट हो पाए जवाब से?
नहीं, जो उन्होंने बताया, जैसा बताया कि गांव में इस प्रकार की टीम युवा वर्ग में बनाएंगे कि लोगों को जागरूक करें और समझाएं कि भाई आप जो मैसेज बॉक्स में जा कर के मैसेज करें, इस प्रकार से आप जो कैशलेस हो सकते हैं।
अच्छा, फिलहाल अभी गांव की समस्या क्या है, पूरी तरह से आप बताइए।
लेकिन गांव में समस्या ये है, इस प्रकार से है, एक तो जो बैंक से भी कैश नहीं मिल पा रहा लोगों को, बहुत ज़्यादा परेशान है। दूसरा ये है कि गांव में कम से कम पचास परसेंट लोग ऐसे हैं जो मोबाइल चलाना नहीं जानते या मैसेज नहीं लिख सकते या पेटीएम का इस्तेमाल नहीं कर सकते, मोबाइल वॉलेट का इस्तेमाल नहीं कर सकते, वो कैशलेस कैसे कर पाएंगे?
या
अच्छा, आपने सवाल पूछे तमाम तरह के, क्या Bulandshahr में स्वाइप मशीन है, मोबाइल की कनेक्टिविटी, नेट की कनेक्टिविटी अच्छी रहती है
स्वाइप स्वाइप मशीन है, लिमिटेड है। जो लोग अवेयर थे उन्होंने मंगा ली। अब हम जा रहे हैं दुकानों पे, ए टी एम कार्ड है खाली, जेब में पैसे नहीं है, स्वाइप मशीन है नहीं है, ऑर्डर दे रखा है, तीन महीने बाद मिलेगी, डेढ़ महीने बाद मिलेगी।
और कनेक्टिविटी प्रॉब्लम?
उन कनेक्टिविटी प्रॉब्लम हमेशा रहती है। मैंने खुद देखा, ये लोग बैंक वाले खुद कह देते हैं। में।
देश को कैशलेस बनाने के लिए तैयारियां पहले से होनी चाहिए थी, ऐसा होना चाहिए था।
जी जी, कैशलेस होने के लिए पहले थोड़ी तैयारियां तो होनी चाहिए थी।
अभी हमारा देश, हमारा जो देश के ग्रामीण इलाके हैं, कैशलेस होने के लिए तैयार थे पूरी तरह से क्या अभी?
नहीं, अभी तक तो तैयार नहीं थे। इतना अभी लिटरेसी इलिटरेसी है। लिटरेट होंगे तभी ये सब संभावनाएं जागरूक हो सकती हैं। तो पहले तो लिटरेट होना बहुत ज़रूरी है।
जब भी कोई डिसीजन लिया जाता है बड़ा, तो छोटी मोटी परेशानियां तो होती हैं, लेकिन छोटी मोटी परेशानी के बाद भी मोदी जी ने जो फैसला लिया है वो गरीबों के हित में है। गरीब लाइन में भी खड़ा है, तीन तीन घंटे करा है, नंबर नहीं आ रहा, उसके बाद भी कहता है सही करा है। तो कहीं ना कहीं मोदी जी पे विश्वास तो पूरे देश को ही आज।
तो चलिए, जो प्रधानमंत्री का फैसला है नोटबंदी से संबंधित, वो फैसला अच्छा है, लेकिन जो लोगों की परेशानियां हैं वो भी यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। और जो लोग सुन रहे हैं लगातार, जो ग्रामीण इलाकों में रहने वाले लोग हैं, उनका कहना है कि प्रधानमंत्री पूरे देश को, पूरे गांवों को कैशलेस बनाना चाहते हैं, तो लेकिन उनका ये भी कहना है कि हमारा देश अभी पूरी तरह से कैशलेस होने को तैयार नहीं है, इसके लिए पूरा एक इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा।
दोपहर करीब बारह बजे Bhola Singh घर से अपने इलाके के दौरे पर जाने के लिए तैयार हैं। घर से बाहर आते ही कुछ लोग नए सवालों के साथ सांसद के सामने थे। लोगों ने यहां सांसद से क्या क्या सवाल पूछे। इलाके के दौरे पर जाने से पहले हमारे रिपोर्टर अनुराग चड्ढा ने एक बार फिर सांसद भोलाराम के मन को टटोलने की कोशिश की।
सांसद जी, घर में तो लोगों ने आपसे काफ़ी सवाल किए नोटबंदी से संबंधित, तो क्या लग रहा है कि क्षेत्र में भी इस तरह के सवालों से रूबरू होना पड़ेगा आपको?
देखिए, जो भी जनता का अधिकार है, जो समस्या उनके साथ है, उस समस्या का क्या समाधान है वो पूरा उनका अधिकार है पूछने का। जो भी उनके सवाल होंगे, चाहे नोट नोट बदली से लेके हो, चाहे विकास से संबंधित हो, चाहे और कोई भी हो।
अच्छा सांसद जी, आप लोगों से लगातार मिल रहे हैं, तो निश्चित तौर पर चलिए फैसला अच्छा है, लेकिन जो लोगों की परेशानियां हैं वो भी आप समझ रहे हैं, परेशान तो कुछ लोग हो रहे हैं।
देखिए, ज़रूर लोगों को परेशान हुई है, कोई व्यवस्था बदलती है तो परेशानी तो होती है ही, लेकिन व्यवस्था में परेशान होने के बावजूद भी लोग व्यवस्था के साथ हैं, क्योंकि लोग समझ रहे हैं कि इस व्यवस्था से आने वाले भविष्य में उनके बच्चों को लाभ होने वाला, बच्चों का भविष्य सुरक्षित होने वाला, बच्चों के रोजगार की रोजगार बढ़ने वाले हैं और देश का विकास होने वाला।
अच्छा, आपके क्षेत्र की समस्या लोगों ने बताई कि यहाँ पर मशीनें नहीं हैं, स्वाइप मशीन नहीं है, इसके अलावा ए टी एम काम नहीं करते, नेटवर्क प्रॉब्लम प्रॉब्लम रहती है, तो अगर ये सब समस्याएं तो कैसे जो हमारा देश है या आपका ज़िला है वो कैशलेस की तरफ बढ़ेगा?
देखिए, कुछ जगह नेटवर्क की समस्या है, तो जितने भी बी एस एन एल या हर्ष मोबाइल इनके नेटवर्क वाले लोग हैं उनसे सबसे बोल दिया गया है और बैंक वालों को सबको बोला गया है कि जल्दी से जल्दी लोगों के बीच में कैंप लगा के जितने भी व्यापारी हैं, शुरुआत नगरों से करें, जितने भी नगर क्षेत्र हैं, क्योंकि ज़्यादातर गांव की जनता नगरों में बाजार करने के लिए आती है, तो अब हर व्यापारी अपनी दुकान पर स्वैप मशीन लगाए और बैंक वालों ने फॉर्म भी भरवाए हैं और जल्दी से जल्दी प्रयास करके उनको जितना जल्दी होता है, दस पंद्रह दिन का टाइम उसमें लगता है, उनके उन तक मशीनें पहुंच रही हैं।
घर से निकला सांसद का काफिला करीब एक घंटे का सफर तय करने के बाद Bulandshahr से पचास किलोमीटर दूर अनूप शहर के एक स्कूल में पहुंचा, जहां सांसद का गर्मजोशी से स्वागत हुआ। स्कूल में डिजिटल एजुकेशन का कार्यक्रम था। यहां भी सांसद पर सवालों की बौछार हुई। हैरानी की बात तो ये थी कि यहां सांसद से पहला सवाल ही बीजेपी के पूर्व एम एल ए होशियार सिंह ने पूछ लिया। पूर्व एम एल ए ने सांसद से सबके सामने पूछा कि आखिर इतने कम कैश में कैसे काम चलेगा। और भी कई लोगों ने सांसद जी से तीखे सवाल पूछे।
हम लोग थोड़ा लोगों को जागरूक करने वाली बात।
मैं फतेहाबाद मंडी की बात कर रहा हूँ। जैसे वहाँ दो मंडियाँ हैं, एक सब्जी मंडी है और एक अनाज मंडी है। तो वहाँ किसान छोटे छोटे माल लेकर आते हैं, मतलब किसी का दस कुंटल, किसी का बीस कुंटल, किसी का पचास कुंटल, किसी का सौ कुंटल। तो किसान ये चाहता है कि मुझे कैश मिले व्यापारी से, तो व्यापारी का जो लिमिट है वो थोड़ी है और एक एक दुकान पर दो दो लाख, चार चार लाख, दस दस लाख का माल आता है। तो ऐसी पोजीशन में व्यापारी घट जाता है। तो आपसे निवेदन है कि इस व्यापारी की लिमिट बढ़नी चाहिए।
देखिए, वो ठीक है विधायक जी आपकी, मैं ज़रूर आपका जो सुझाव है सरकार तक, प्रधानमंत्री तक पहुंचेगा, लेकिन इसके साथ साथ हम लोग प्रयास ये कर रहे हैं कि जो हमारे व्यापारी हैं, एक तो जितने भी व्यापारी हैं मंडी में, मतलब ज़्यादा छोटे कम अच्छे व्यापारी हैं, किसानों का अच्छी पैदावार हमारे यहाँ होती है, अच्छा खासा अनाज लेके जाते हैं, तो ट्रांजैक्शन को वो सीधा ई बैंकिंग से जोड़ लें। अगर किसान के खाते में है वो सीधा भी ट्रांसफ़र पैसा कर सकते हैं, उनको चेक भी दे सकते हैं। अगर उसके सीधा आर टी जी एस से ट्रांसफ़र हो जाएगा या चेक उसको मिल जाएगा, सीधा खाते में वो डाल लेगा, तो उसका पैसा सुरक्षित है।
लोगों के सवालों के बाद सांसद ने बाकायदा डिजिटल पेमेंट को लेकर स्कूली बच्चों और लोगों की वर्कशॉप भी कराई। इस वर्कशॉप के बाद लोगों के मन को हमारे रिपोर्टर अनुराग चड्ढा ने फिर से टटोलने की कोशिश की।
इस वक्त हम अनूप शहर में हैं और आ, हम लोगों से बात करते हैं। ये बताइए, देखिए आपके सांसद ने अभी आपको डिजिटल पेमेंट के बारे में जानकारी दी, लेकिन जो गांव का युवा है और गांव के लोग हैं वो क्या कहते हैं डिजिटल पेमेंट के बारे में और कितना तैयार हैं?
अ, मैं यहाँ गांव पड़ता है रूपबास, वहाँ से प्रधान हूँ। डिजिटल में पहले शुरू में परेशानी आई थी, मोदी जी के निर्णय के साथ तो पूरा गांव है ही है, इसमें कोई दो राय नहीं है, परंतु दिक्कत आई। अब धीरे धीरे सुधार हो रहा है। लोग ए टी एम से, पी टी एम से, पेटीएम तो अभी गांव में नहीं है, परंतु और जितने भी जरिए हैं उनसे कैशलेस करने की कोशिश कर रहे हैं।
नहीं, लोगों ने स्वाइप मशीन भी लगा रखी है, जो बड़े काम वाले हैं, ए टी एम मशीनें भी हैं, उसको बैंक विशेष रूप से पहले से भी देख रहा है।
अच्छा, आप बताइए भाई साहब, कुछ आपको लगता है कि जो इलाके के लोग हैं वो डिजिटल हो पा रहे हैं अभी से?
ये सब शुरुआत करनी पड़ेगी हम सबको, है ना। हमारा देहात है, लेकिन सब लोग तैयार हैं, क्योंकि ये निर्णय जो है इसको सब लोग जानते हैं कि ये निर्णय किस लिए लिया गया है। इस निर्णय को लोग जो है एक अपना आप पर थोपा हुआ नहीं मान रहे हैं। इस निर्णय को लोग बाग जो है एक कार्यकर्ता है, हमारे देश के हित में फैसला लिया गया प्रधानमंत्री द्वारा, सब लोग संतुष्ट है पूरे क्षेत्र में।
और जो परेशानी है उसका क्या, जो लोग लंबी लंबी लाइनों में लगे हैं, पैसा नहीं मिल पा रहा है, शादियों में पैसा नहीं खर्च पा रहे हैं लोग,
नहीं, पैसा मिल रहा है बैंकों से, धीरे धीरे सभी को पैसा मिल रहा है, ऐसी कोई बात नहीं है। ले तो नहीं नहीं नहीं, बीजेपी का प्रोग्राम बीजेपी के प्रोग्राम में नहीं आई, ये तो स्कूल का प्रोग्राम है और इसमें डिजिटल इंडिया की इस जानकारी देने आई हमारे सांसद जी।
ऐसा तो नहीं आप बीजेपी के प्रोग्राम में आए तो इसलिए ऐसा कर रहे हैं? हाँ।
ऐसा नहीं है कि बीजेपी का प्रोग्राम है, ये तो आम जनता का प्रोग्राम है, आम जनता को जानकारी दी जा रही है।
तो चलिए, जो लोग हैं वो काफ़ी खुश हैं प्रधानमंत्री के फैसले से। उनका कहना है कि थोड़ी परेशानियां ज़रूर हो रही हैं, लेकिन आने वाला वक्त काफ़ी बेहतर होगा।
कैशलेस ट्रांजैक्शन पर लोगों की क्लास लेने के बाद सांसद Bhola Singh बाहर आए। यह सवाल डिजिटल पेमेंट के लिए हो रही दिक्कतों का था, लिहाजा हमारे रिपोर्टर अनुराग चड्ढा ने एक बार फिर Bhola Singh के सामने इस परेशानी को रखा।
Bulandshahr से करीब चालीस किलोमीटर दूरी पर अनूप शहर गांव है। यहाँ पर सांसद Bhola Singh अपने क्षेत्र में आए और लोगों से उन्होंने मुलाकात की। एक स्कूल के फंक्शन में भी वो शामिल हुए, जहाँ पर उन्होंने जो स्कूल के बच्चे थे और उनके पेरेंट्स थे उनको डिजिटल पेमेंट के बारे में बताने की कोशिश की। सांसद जी, यहाँ पर भी जब हम आपके साथ बैठे जो प्रिंसिपल साहब थे उनके ऑफिस में, वहाँ पर भी लोगों ने आपसे नोटबंदी से संबंधित सवाल पूछे, तो यहाँ पर भी नोटबंदी के सवालों ने आपका पीछा नहीं छोड़ा।
देखिए, नोटबंदी के सवाल हैं, कोई योजना कोई बदलाव देश में हुआ है तो बदलाव में लोगों को जागरूक होने में थोड़ा समय लगेगा, लेकिन इतनी तेज़ी से लोग जागरूक हो रहे हैं कि जो समस्या एक महीने पहले थी वो समस्या आज नहीं है।
जनता का जो फैसला था ये प्रधानमंत्री ने अपने आप फैसला लिया कि जनता को काम कैसे करना है, लेकिन ग्राउंड रियलिटी अलग है। अभी आपकी पार्टी के जो पूर्व विधायक हैं उन्होंने आपको बताया कि लिमिट ज़्यादा होनी चाहिए, जबकि लिमिट कम है पैसे निकालने की।
देखिए, विधायक जी ने जो बात रखी वो रखी मंडियों की, जो आड़ती हैं, मंडी हैं, किसान अपने इच्छा करता है कि उसको पूरा उसकी फसल का पैसा, उसकी जो फसल बाजार में लेकर आया उसको कैश मिल जाए, लेकिन लोगों को जानकारी नहीं है, जागरूकता का अभाव है।
हम्म
जब किसान को पता लगेगा कि आर टी जी एस उसके खाते में पैसा जा सकता है और किसान के जो किसान का पैसा है उस पर कोई टैक्स नहीं है, तो किसान सुरक्षा किसान की है।
हम्म हम्म
रास्ते में किसान अगर अपना अनाज बेच के जाता है, बहुत सारे गुंडे, उत्तर प्रदेश में गुंडों की सरकार है, कोने कोने पे गुंडे घूम रहे हैं, कोई भी गुंडा पैसे छीन के भाग जाता है और किसान बर्बाद हो जाता है। तो अगर पैसा उसके बैंक में जाएगा तो उसका एक तो गुंडागर्दी से बचा, लूटपाट से बचा, अपनी जान माल का भी खतरा उनको हो जाता है, उससे भी उनको बहुत बड़ा लाभ इससे मिलने वाला है।
अच्छा, आ,
थोड़ा जागरूकता का वो है और थोड़ा वक्त लोगों को जागरूक होने में लगेगा, बहुत जल्दी से लोग जागरूक हो रहे हैं, जैसे जैसे वक्त बढ़ेगा वैसे वैसे जागरूकता बढ़ेगी।
सांसद जी,
स्कूल में डिजिटल पेमेंट पर वर्कशॉप के बाद सांसद Bhola Singh एक गांव की चौपाल में पहुंचे। यहां एक प्रोजेक्ट का शिलान्यास किया। चौपाल में ऐसे कई लोग मिले जो नोटबंदी से खासे परेशान दिखे। लोग इस बात को लेकर परेशान थे कि जब वो कैशलेस ट्रांजैक्शन के बारे में जानते नहीं हैं तो ट्रांजैक्शन करेंगे कैसे। इन लोगों के मन में और भी कई दर्द थे। हमारे रिपोर्टर अनुराग चड्ढा ने इन लोगों से भी बात की।
बीजेपी के Bulandshahr सांसद Bhola Singh लगातार अपने क्षेत्र में सभाएं कर रहे हैं, लोगों की समस्याएं सुलझाने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा सवाल हैं वो नोटबंदी से संबंधित हैं। और आप देख सकते हैं जहां सभा चल रही है उसके बराबर में कुछ लोग खड़े हैं और नोटबंदी पर हम उन लोगों से कुछ सवाल पूछते हैं और जानते हैं कि नोटबंदी के बाद जो ग्रामीण इलाके हैं उनकी स्थिति क्या है। भाई साहब, क्या नाम है आपका, यहीं के रहने वाले हैं आप? तो क्या नोटबंदी के बाद किस तरह का रिएक्शन है गाँव में आपके?
ये आम पब्लिक तो इससे त्रस्त है ही, सफ़र कर रही है। और बैंक, हर बैंक में बैकडोर से काम हो रहे हैं, वो मैनेजर की अपनी सेटिंग है। ठीक है, ओवरऑल जो है आम पब्लिक तो परेशान है इससे।
हाँ, हम तो मजदूरी करते हैं भाई।
मजदूरी करते हो तो मजदूरी में पैसा मिल रहा है आपको?
मिल रहा, कम मिल रहा जी। हाँ हाँ, लोग कहते हैं कि जी अभी पैसा ना है हमारे पास, थोड़े दिनों में मिलेगा।
कितना मिल रहा है?
हाँ, वैसे दिनचर्या ठीक चल रही है।
मतलब जो मजदूरी पहले आ, कैश में होती थी अब उधारी पे आप कर रहे हैं।
हाँ, उधारी।
नोटबंदी के बाद किस किस तरह की समस्या यहाँ देखने को मिल रही है?
शुरू में तो आती है थोड़ी बहुत समस्या, फिर कोई समस्या नहीं है, बहुत बढ़िया चल रहा।
अच्छा, आधे लोग कह रहे हैं बहुत परेशानी है, लोग लाइन में लगे हुए हैं।
तो थोड़ा स्टार्टिंग में तो आता है।
जी, नोटबंदी के बाद क्या इलाके में परेशानियां हैं?
जी सर, बताइए। कोई दिक्कत नहीं, छोटी मोटी समस्या आती है लेकिन वो तो आती है ही, दूर जाएंगे। बहुत अच्छा कदम मोदी जी का।
अच्छा, यहाँ पे ऐसे कितने लोग हैं जिनको नोटबंदी से परेशानी है अभी फिलहाल? क्या परेशानी है बताइए आप।
जी आज तक नोट ना मिले, कैश कुल दस दिन ही बटोया बैंक में। मैनेजर इतना भ्रष्ट है, बिकट चेंजिंग करा है बिकट। ना हमारे खेतन में यूरिया लगो ना डाई लगाई, बिगर यूरिया के बोए हैं। इतनी बड़ी समस्या क्या आज तक ना आई।
कहीं कहीं मैनेजर दिक्कत कर रहे हैं लोकल पे, लेकिन मोदी जी का कदम बहुत अच्छा है। ये मोदी जी ने बहुत अच्छा देश हित के लिए, गरीबों के लिए उठाया है, बहुत अच्छा कदम है ये।
तो चलिए, जो Bulandshahr ज़िला है यहाँ पर हमने यहाँ के जो लोकल सांसद हैं उनके साथ कई सभाएं हमने की हैं और वहाँ पर देखा किस तरह से लोगों का रिएक्शन है नोटबंदी के बाद, और सांसद खुद लोगों को समझाने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन लोगों के मिक्स रिएक्शन है। लोगों का कहना है कि नोटबंदी के बाद उनको परेशानी हुई, खेती नहीं हो पा रही है, जो फसल उनकी बुआई होनी थी फसल की बुआई नहीं हो पाई। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो पूरी तरह से हमें खुश दिखाई दिए। कुल मिलाकर अगर इस निचोड़ देखा जाए तो जो बैंक वाले हैं, बैंक वालों पर ज़्यादा सवाल करते नजर आए ग्रामीण। Bulandshahr से आज सिर्फ इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होगी किसी दूसरे लोकसभा क्षेत्र से। Bulandshahr से कैमरामैन पीयूष के साथ और अपने सहयोगी अमित शर्मा के साथ Anurag Chadha, India twenty four seven.